नमस्कार दोस्तों नोकरियान यूटूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है तो दोस्तों आप जैसा देख रहे हैं SSC GD 2018 के एड्मिट कार्ड के संदर में एक बहुत बड़ी खुसकबरी लेकर आया हूँ बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट SSC GD के एड्मिट कार्ड से सम्मधित में आपको लेकर आया हूँ तो बिल्कुल आज की अपडेट है इसी से में आपको आउगत कराने वाला हूँ तो चलिए देखते हैं कि आपके एड्मिट कार्ड के संदर में क्या कुछ निउज आई है तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि लाइव हिंदुस्तान की ये निउज में आपको दिखाने वाला हूँ ठीक है तो लाइव हिंदुस्तान की जो न्यूज है इससे मैं आपको अगवत करा हूँगा देखिए SSC GD Constable Admit Card जल्ड जारी होंगे Constable GD के Admit Card आप देख पा रहे हैं कि 4 फरवरी 2019 की 6 बजकर 11 बजे की जो ये न्यूज है प्रकासित की गई है लाइव हिंदुस्तान E-Papers में तिक है तो यहाँ पर देखेंगे कि आपके SSC GD के Admit Card कब तक प्रकासित कर दिये जाएंगे तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है आप देख पा रहे हैं कि करमचारी चैन आयो की और से Constable General Duty भरती की परिक्षा का Admit Card जल्द ही जारी किया जा सकता है SSC GD Constable भरती की परिक्षा 11 फरवरी 2019 को आयोजित होनी है तो जैसा आप जानते हैं कि आपकी भरती की परिक्षा जो 11 फरवरी 2019 से 11 मार्स तक जो आपके एक्जाम होने वाले है तो ऐसे में माना जा रहा है कि SSC GD के Admit Card 7 फरवरी तक आयोगी अधिकारिक वेबसाइट SSC.NIC.IN पर जारी किये जा सकते है तो आज है चार तारिक और आपके साथ तारिक को जो है साथ फरवरी को आयोगी ओफिशल वेबसाइट पर आपके Admit Card जो है जारी कर दिये जाएंगे सिर्फ तीन दिन का और इंतिजार आपको करना बागी है आगे दिया गया है Admit Card जारी होने के बाद SSC सभी स्थानी वेबसाइट पर Constable GD परिक्षा Admit Card के लिंक एक्टिवेट कर दिये जाएंगे तो जितने भी जोन है जोन वाइस जो है आपके Admit Card का जो लिंक है वो एक्टिवेट कर दिया जाएगा साल 2018 में SSC ने Constable GD के 54,953 पदों पर भरती के लिए जुलाई में नोटिफिकेशन जारी किया था तो जुलाई में इसके लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया था SSC की इस GD Constable भरती के जरिए BSF, CRPF, SSB, ITBP, INA और BSF में सिपाईयों की तैनाती की जानी है SSC GD Constable की परिक्षाएं 11 फरवरी से 11 मार्च के बीच आयोजित की जाएंगे तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि आपके एडमिट कार जो है 7 फरवरी तक आयोग की अधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिये जाएंगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ तीन दिन का इंतिजार और करना है फिर आप SSC की ओफिशल वेबसाइट पर जाकर जोन वाईज आपको जो है लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा वो वहाँ से आप अपने एडमिट कार डाउनलोड कर पाएंगे तो दोस्तो ये एक छोटी से अपडेट थी कि SSC GD के एडमिट कार साथ फरवरी को SSC की आधिकारिक ओफिशल वेबसाइट पर अपलोड कर दिये जाएंगे उमीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें तो दोस्तो SSC से सम्मधि जो कोई भी अपडेट आता है उसके संदर में हम वीडियो सबसे पहले लेकर आते हैं तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और दोस्तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि कैंडिडेट्स को इस कब तक जारी कर दी जाएंगे तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इंफोर्मेशन के साथ तब तक के लिए जैहिन